Hello friends, welcome to holiday foods. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं एक बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस Black Forest Cake की रेसिपी, वो भी बिल्कुल बेकरी स्टाइल में। इसे आज हम पतीले में बनाएंगे। आप बहुत आसानी से इस केक को बना सकते हैं। तो चलिए इस केक को बनाना शुरू करते हैं। इस केक को बनाने के लिए हम एक छोटा सा पतीला लेंगे। अब हम इसमें 1 टीस्पून तेल डालेंगे। अब हम ब्रश की हेल्प से तेल को चारों तरफ अच्छी तरह से लगाएंगे। साइड्स में हम अच्छी तरह से लगाएंगे। देखिए, हमने चारों तरफ अच्छी तरह से तेल लगा लिया है। अब हम एक बटर पेपर लेंगे और इसे अच्छी तरह से हम सेट कर लेंगे। बटर पेपर के ऊपर भी हम अच्छी तरह से तेल लगा लेंगे। इस केक को आज हम पतीले में बनाएंगे, इसलिए हमने यहाँ पे एक पतीला लिया और उसमें एक स्टैंड रख दी है। अब इसे कवर कर देंगे और इसे 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर प्रीहीट करेंगे। अब हम एक बर्तन लेंगे और इसके ऊपर हम एक चलनी रख देंगे। अब हम 1 कप मैदा लेंगे, कोको पाउडर 3/4 कप लेंगे, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर लेंगे, 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा लेंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से छान लेंगे। देखिए, हमने इसे अच्छी तरह से छान लिया है। यहाँ पर हमने 1 कप बटर लिया है। अब हम इलेक्ट्रिक बीटर से बटर को लाइट एंड फ्लफी होने तक बीट करेंगे। आप इसे हाथ से भी मिला सकते हैं या फिर हैंड विस्कर का भी यूज कर सकते हैं। अब हम 1 कप पाउडर शुगर डालेंगे। अब हम इसे लाइट एंड फ्लफी होने तक फिर से बीट करेंगे। शुरू में हम इसे लो स्पीड पर बीट करेंगे, उसके बाद हम धीरे धीरे इसका स्पीड बढ़ाते जाएंगे और इसे तब तक बीट करेंगे जब तक ये लाइट एंड फ्लफी ना हो जाए। अब हम 4 अंडे लेंगे और इसमें 1 बाय 1 करके अंडा डालेंगे और इसे हम मिक्स करेंगे। आप इसे अपने हाथ से या फिर हैंड विस्कर से भी मिला सकते हैं। अगर आप इस केक को कढ़ाई में बनाना चाहते हैं तो आप कढ़ाई में भी इस केक को बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप मेरे चैनल में half kg eggless vanilla cake की रेसिपी को देख सकते हैं, जिसे हमने कढ़ाई में बनाया है और बहुत ही अच्छी तरह से कढ़ाई में केक बनकर तैयार हो जाती है।
देखिए, इसे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें 1 टीस्पून Vanilla essence डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। हमने जो ड्राई मिक्सचर को छान कर रखा था उसका आधा हम अभी डालेंगे और आधा हम बाद में डालेंगे। बचा हुआ ड्राई मिक्सचर भी हम इसमें डाल देंगे और इसे भी हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम 3 टेबलस्पून गुनगुना गर्म पानी लेंगे और हम इसमें 2 टीस्पून इंस्टेंट कॉफ़ी पाउडर डालेंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसका एक लम्प्स फ्री बैटर तैयार कर लेंगे। कॉफ़ी पाउडर मिलाने से इस केक का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब हम इसमें 1 टीस्पून विनेगर डालेंगे। अब हम इसे कट एंड फोल्ड मेथड का यूज करते हुए मिक्स करेंगे। अगर आप विनेगर नहीं डालना चाहते हैं तब आप इसकी जगह पर 1 टीस्पून लेमन जूस ले सकते हैं। देखिए, इसे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम बैटर को इसमें डाल देंगे। अब हम एक चम्मच की हेल्प से इसे लेबल करेंगे। अब हम इसे 1-2 बार इस तरह से टेप कर लेंगे। अब हम सावधानी पूर्वक इसे पतीले में रखेंगे क्योंकि इस समय पतीला बहुत ही गर्म होता है। अब इसे कवर कर देंगे। अब हम इसे पतीले में 40 से 45 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और इसे ओवन में हम 150 डिग्री सेल्सियस पर 40 से 45 मिनट के लिए बेक होने देंगे। 45 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें एक टूथपिक डालकर इसे चेक करेंगे। देखिए, टूथपिक में एक भी बैटर नहीं चिपक रहा है। इसका मतलब है केक बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे अच्छी तरह से ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम 1.5 कप चिल्ड व्हिपिंग क्रीम लेंगे। अब हम इसमें 2 टीस्पून Powder sugar डालेंगे। उसके बाद हम इसमें 1 टीस्पून Vanilla essence डालेंगे। अब हम क्रीम में स्टीप पिक्स आने तक इसे बीट करेंगे। शुरू में हम लो स्पीड पर इसे बीट करेंगे और जैसे जैसे क्रीम थिक होते जाएगी हम इसका स्पीड बढ़ाते जाएंगे और इसे हम तब तक बीट करेंगे जब तक कि क्रीम में अच्छी तरह से स्टीप पिक्स ना आने लगे।
देखिए हमारा क्रीम तैयार हो गया है। इसमें इस तरह का स्टिक पिक्स आना चाहिए। केक भी ठंडा हो गया है। अब हम एक नाइफ़ की हेल्प से केक के साइड्स को अलग कर देंगे। इससे केक डिमोल्ड करते समय बहुत आसानी से निकल जाती है। अब हम इसके ऊपर इस तरह से प्लेट रखेंगे और इसे इस तरह से पलट देंगे। अब हम इसे एक दो बार इस तरह से टेप कर लेंगे। अब हम बटर पेपर को रिमूव कर देंगे। अब हम इस केक को 3 इक्वल पार्ट्स में काट लेंगे। अगर आपके पास ब्रेड नाइफ़ नहीं है तो आप धागे की हेल्प से भी इस केक को काट सकते हैं। हमने अपने चैनल में धागे की हेल्प से केक को काट कर बताया, आप जाकर देख सकते हैं। देखिए हमने केक को काट लिया है। अब हम आधा कप पानी लेंगे। उसके बाद हम इसमें 2 टीस्पून Powder sugar डालेंगे। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करके शुगर सिरप तैयार कर लेंगे। बेस में हम थोड़ा सा क्रीम लगा लेंगे। अब हम इसमें केक की पहली लेयर रख देंगे। उसके बाद हम इसमें शुगर सिरप डालेंगे। साइड्स में हम अच्छी तरह से शुगर सिरप डालेंगे। शुगर सिरप डालने से केक बहुत ही सॉफ्ट बनता है। अब हम इसमें क्रीम अप्लाई करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और वीडियो के नीचे जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है उसे भी दबा दीजिएगा, जिससे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन सही समय पर मिल जाएगी। अब हम क्रीम को एक प्लेट नाइफ़ की हेल्प से अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे। अगर आपके पास प्लेट नाइफ़ नहीं है तो आप स्केल का या नॉर्मल नाइफ़ का यूज कर सकते हैं। अब हम इसमें चॉकलेट चिप्स डालेंगे। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें सेकेंड लेयर रखेंगे। इसके ऊपर भी हम अच्छी तरह से शुगर सिरप डालेंगे। अगर आप शुगर सिरप अच्छी तरह से नहीं डालेंगे तो केक खाने में ज़्यादा टेस्टी और सॉफ्ट नहीं लगेगा। केक को बेक करते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको उसे बार बार खोलकर नहीं चेक करना है। अगर आप उसे बार बार खोलकर चेक कीजिएगा तो केक अच्छी तरह से नहीं फूलेगा और ज़्यादा सॉफ्ट बनकर भी तैयार नहीं होगा। आप उसे 35 मिनट के बाद चेक कर सकते हैं।
Black forest cake बनाना बहुत ही आसान है। इसे आप बहुत ही आसानी से अपने घर में बनाकर तैयार कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल बेकरी स्टाइल में। Black forest cake खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इस केक को एक बार ज़रूर इस तरह से बना के देखिएगा, मुझे यकीन है आपको ये केक बहुत पसंद आएगी। अब हम इसमें केक के थर्ड लेयर को रखेंगे। लास्ट लेयर में भी हम अच्छी तरह से शुगर सिरप डालेंगे। अब हम केक के साइड में अच्छी तरह से क्रीम को लगा लेंगे। देखिए, हमने साइड में अच्छी तरह से क्रीम लगा ली है। अब हम केक के टॉप में भी क्रीम को अच्छी तरह से लगा लेंगे। आप मेरे half kg eggless vanilla cake की रेसिपी को भी ट्राई कर सकते हैं, वो भी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपको मेरे चैनल में विद एग और विदाउट एग दोनों तरह के Cake recipe मिल जाएंगे। आप उन्हें अपने घर में बनाकर ट्राई कर सकते हैं। अब हम एक स्क्रेपर लेंगे और केक के साइड के क्रीम को हम अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे। अगर आपके पास स्क्रेपर नहीं है तब आप ATM card का इस्तेमाल कर सकते हैं क्रीम को स्प्रेड करने के लिए। अब हम केक के टॉप के क्रीम को भी अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे। अब हम इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। आधे घंटे बाद इसे हमने फ्रिज से निकाल लिया है। अब हम केक के साइड में इस तरह से चॉकलेट सेविंग्स लगा देंगे। यहाँ पर हमने डार्क कंपाउंड चॉकलेट का इस्तेमाल किया है, जिसे हमने फ्रिज से निकालने के 15 मिनट बाद पीलर की हेल्प से पील करके चॉकलेट सेविंग बना लिया है। अब हम केक के टॉप पर भी इस तरह से चॉकलेट सेविंग्स को डाल देंगे। हमने एक पाइपिंग बैग में स्टार शेप वाला नोजल्स डाला है, उससे हम फ्लावर बनाएंगे इस तरह से। आप Black forest Cake को अपने पसंद के अनुसार डेकोरेट कर सकते हैं। अब हम केक के बॉर्डर में भी डिज़ाइन बना लेंगे। अब हम फ्लावर के ऊपर इस तरह से फ्रेश चेरी रखेंगे।
देखिए हमारा टेस्टी, यम्मी और डिलीशियस Black Forest Cake बनकर तैयार हो गया है। जितना ये देखने में खूबसूरत लग रहा है उससे कहीं ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।